Hi friends, welcome to my channel.
आज शेयर करने जा रहे हैं prawn with coconut milk curry की रेसिपी। यह बहुत ही टेस्टी बनता है, इसे झींगा फ़िश भी बोलते हैं। ये एक सी फ़ूड है, इसका ग्रेवी बहुत ही क्रीमी बनता है। तो चले शुरू करते हैं। तो प्रॉन लिए हैं, ये साढ़े सात सौ ग्राम है। ये थोड़ा बड़ा साइज़ का प्रॉन है। COCONUT MILK बनाने के लिए कोकोनट लिए हैं। इसको कोकोनट को निकाल लेंगे और इसको छोटे छोटे पीस करके ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्राइंड कर लिए हैं। इसको पतले कपड़े में डाल के मिल्क को निचोड़ लेंगे। इस तरह से घर पे ही COCONUT MILK बना लेते हैं। तो ये काफ़ी फ्रेश और क्रीमी बनता है, जिससे ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनता है। वैसे मार्केट में भी रेडीमेड COCONUT MILK मिलता है, तो उसको भी यूज कर सकते हैं। तो एक बाउल ये COCONUT MILK निकाल लिए हैं। अब कढ़ाई को चढ़ा देते हैं। इसमें दो चम्मच ऑयल डाल के गरम कर लिए हैं और प्रॉन को डाल देंगे और इसको फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई पे रखते हैं और इसको तीन से चार मिनट के लिए प्रॉन को फ्राई कर लेंगे। फ्राई हो गया है, इसको प्लेट में निकाल लेंगे। प्रॉन को फ्राई किया हुआ भी खाया जा सकता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें कुछ मसाले डाल के और सूखा भी खा सकते हैं। इस तरह से प्रॉन को फ्राई कर लिए हैं। ये दो प्याज है बड़े साइज़ का, उसको बारीक काट लिए हैं। कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाल के गरम कर लेंगे। इसमें तीन तेज़पत्ता डाले हैं छोटे साइज़ का, कुछ गरम मसाला डालेंगे, लौंग, छोटी इलायची, जायफल, प्याज को डाल देंगे और प्याज को गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई पे रखते हैं। प्याज भुन गया है। अब इसमें चार चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा ज़्यादा लगता है और सबको मिला के अच्छे से भून लेते हैं। अदरक लहसुन प्याज सबको भून लेंगे। अब इसमें कुछ सूखा मसाला डालेंगे। तो हल्दी पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच, एक चम्मच जीरा पाउडर और सबको मिला के भून लेंगे। मसाला को अच्छे से भून लेते हैं। फ्लेम को लो मीडियम पे रखेंगे ताकि मसाला ना जले। अब इसमें दो टमाटर बारीक काट लिए हैं, डाल देंगे।
अब इसमें नमक डालेंगे, तो नमक टेस्ट के अनुसार डालेंगे। अब इसको ढक देंगे। ढक देने से टमाटर अच्छे से पक जाता है। टमाटर पक गया है। अब इसमें प्रॉन को डाल देंगे और इसे मसालों के साथ दो मिनट के लिए इसको भून लेते हैं। मसाले अच्छे से भून गए हैं, बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। अब इसमें COCONUT MILK डाल देंगे। बहुत ही क्रीमी ग्रेवी बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको अच्छे से मिला लेते हैं और इसको चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। थोड़ा सा ग्रेवी कम लग रहा है तो पानी डाल देंगे या फिर COCONUT MILK हो तो हाफ कप और डाल देंगे और इसको ढक देते हैं। इसको पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। फ्लेम को लो कर देंगे। पाँच मिनट हो गया है, प्रॉन पक गया है। इस तरह से ग्रेवी भी ठीक है, ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करेंगे। इस तरह रेडी हो गया है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब इसको प्लेट में निकालेंगे। बहुत ही रिच कलर आया है और बहुत ही अच्छा खुशबू आया है। इस तरह फ्रेंड्स आप घर पे ज़रूर बनाएं, सबको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा ग्रेवी बना है। अब इसको धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे और इसको सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह आप घर पे ज़रूर बनाएं, सबको ज़रूर अच्छा लगेगा, सबको बहुत ही पसंद आएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अच्छे अच्छे फीडबैक दें। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you for watching.